शिव शक्ति सेही पूर्ण है शक्ति के वा सिंदूर है शिव शक्ति सेही पूर्ण है शक्ति के वा सिंदूर है शिव शक्ति के वा सिंदूर है गॉरी के गॉर्ण रब के लिए जो हो रहे अब दूर है कोई तोड़ना है बिशाहता कोई तोड़ना है बिशाहता कोई तोड़ना है बिशाहता सिर्व जाने क्या है कालिका अस्तित्व आदे शक्तिका विचलित चरेना भावना नहीं तोड़ना कोई तोड़ना दियती है बंधन से बरे जो रच दिया शूब करे तोड़ना है बंधना तोड़ना है बंधना मेरे स्तित्वता खंदन न हो दाइत्वता अब ना कोई अब रोज है अब मेरे पन का बोज है गीरी जामी और जाम शिब से है गौदे से शिब में शक्ती है ये दो नहीं है एक है अनुभोती समां भी विक्ती है हर श्वास शिब के नाम है यह प्रेम भी अ मेरा महै शिब धर्यतों सैयम शिबा है नलंजो शिब देश्टी शिबा अम शांति तकदीर जगा कराई हूं ओम शांति मीठे बच्चे इन दो लाइनों का अर्थ जिन बच्चों ने समझा वो हाथ खड़ा करो सुबह की साकार मुरली तकदीर जगा कर आई हूं कौन कहता है आत्मा तो जिनों ने इन दो लाइनों का अर्थ समझा वो क्या करो हाथ उठाओ पर प्रश्ण है समझा क्या जागना शक्तितु किर्ति है खड़ी हुई आरती उतारती मात्रभू पुकारती आज नेत्र तीसरा रूत्रदेव काखुले तांडव के तान पर काप वो योम यू पूदुले मान सर पे जो उठी बाहु शिग्र द्वस्त हो बाहु बाहु वीर की स्वाबिमान से खिले जाग शंक फूकरे शूर यू न चूकरे मात्रभूमी आज फिर है तुझे निहारती आज हात रिक्त क्यू जन जन विक्षिप्त क्यू शस्त्र हात में लिये करके तिर्ची आज भो देशलाज के लिये रन के साज के लिये समय आज आ गया तू खड़ा है मौन क्यू श करो सीह करजना शत्र सेह निबटना जै निदाद बोलरे है अजय भारती मात्रभू पुकारती क्या पुकारती है जाग जाग जागरे जाग अध्यात्म अरथात एक ही शब्द है क्या जागरन इस एक शब्द में संपूर्न धर्म समाया हुआ है संपूर्न जागरन अरथात संपूर्न ज्ञान संपूर्न जागरन अरथात संपूर्न योग संपूर्ण जागरन अर्थाद संपूर्ण धारना संपूर्ण जागरन अर्थाद संपूर्ण सेवा एक ही शब्द है जागरन जाग जाग जागरे तो आज हम चर्चा करेंगे जागरन के सूत्रों पर जागरन के कौन से सूत्र है पर जागना किस से है जगाया किसे जाता है, जो सोया है, जो नीन में है जगाया किसे जाता है, जो बेहोश है जगाया किसे जाता है, जो विस्मृती में है यह सारा खेल इन चार बातों में है नीन्द, जागरन, होश, बेहोश, होश विस्मृति, स्मृति, मर्ज, इमर्ज चार ये, इसमें सारा खेल है जब-जब ग्यान मर्ज हो जाता है क्या होता है? भूले होती है जब-जब विस्मृति होती है, भूले होती है जब-जब बेहोशी आती है, भूले होती है जब-जब हम नीन में खो जाते है जब जाग जाते तो संपूर नग्यान है और फिर हम संकल्प करते हैं कि यह नहीं करेंगे वो नहीं करेंगे पर जब वो नहीं कर रहे है जब वो कर रहे हैं उस समय तो सोय हुए है इसलिए कोई भी संकल्प वहां काम नहीं करता है इसलिए काम जागरन पर करना है काम किस पर हो? जागरन पर तो जागना है किस से? नींद से जागना है किस से? बेहोशी से जागना है किस से? विस्मृती से जागना है किस से? अज्ञान से तीन प्रकार की नींद है एक नींद स्थूल दूसरी नीन अज्ञान की नीन जिसमें संसार सोया हुआ है तीसरी नीन जिसमें ब्रामन सोय हुए विस्मृति की निद्रा ऐसा नहीं कि ज्ञान है नहीं ज्ञान है परंतु जिस समय ज्ञान भूल जाता है उस समय गलती होती है उस समय भूले होती है उस विस्मृती की अवस्था में, उस बेहोशी की अवस्था में, उस नींद की अवस्था में, उस मर्ज, जिंग की अवस्था में, जो कुछ होता है, सब कुछ पाप है, पाप और पुन्य की सबसे सरल परिभाशा यही है, जो कुछ बेहोशी में किया जाएगा वो पाप, ज जो कुछ नींद में किया जाएगा पाप, जो कुछ जब ज्यान मर्ज हो गया है, थोड़े समय के लिए, उस अवस्था में जो कुछ किया जाएगा वो पाप. जो कुछ जागरन में किया जाएगा, होश में किया जाएगा, वो सब क्या है फिर, वो पुन्य है, सबसे बड़ा जागरन है, भ्रहम से जागरन, भ्रहम अर्थात, अंग्रेजी में दो शब्द है, एक है इल्यूजन, एक है डिल्यूजन, इन दोनों में क्या अंतर है, जुन को बता सकते हैं। एक है illusion, एक है delusion, दोनों में क्यांतर है। illusion अर्थात ब्रह्म, हम दूर से देख रहे हैं, साप दिखाई दे रहा है, अंदेरा है, वहाँ साप है नहीं, रज्जू है, वो क्या है? वो एक रस्षी है, पर हमें क्या दिखाई दे रहा है? साप. पर हम light जब on कर देते, तो किसी को बताने कि आवशकता नहीं, हमें खुद ही समझ जाता है, कि ये साप नहीं है, उसी तरह, optical illusions होते हैं, ये optical illusions हैं, auditory illusions होते हैं, अलग-अलग illusions होते हैं, मान्यताय भी आजाएगा इसमें, पर जो कोई समझा दे, कोई सिखा दे, तो हम इस illusion से मुक्त हो जाते हैं, ये है illusion, ब्रह्म, ये हमारा ब्रह्म है, हमें कोई सिखा दे, समझा दे कि ये तुमारा अंदर विश्वास है, जो तुमें पालते आ रहे हो, ऐसा कुछ भी नहीं है, और वो हमको सिख्ध कर दे, तो हम उस भ्रह्म से मुक्त हो जाते हैं, इससे मुक्त हुआ जा सकता, डिलूजन क्या है, ये medical term है, इसमें व्यक्ति की इतनी गहरी, और इतनी पक्की मान्यता हो जाती है, कि कुछ भी कर दो, वो मानता ही नहीं है, वो उसकी fix धारना हो गई है, और ये अलग-अलग प्रकार की है, इसके लिए psychiatric treatment की आउश्च रकता है, delusion of grandeur, वो सोचता है मैं president हूँ, अब उसको समझाओ, हर तरीके से समझाओ, वो आप उसको समझाओ ही नहीं सकते, चाहे कुछ भी कर लो, उसने ये मान लिया है, और वो logical नहीं है, कोई भी logic, वो स्विकार ही नहीं करता है, उसको इतना गहरा अंदर चला गया है, इतना गहरा चला गया है, delusion of grandeur, दूसरा है delusion of poverty, सब कुछ है, पर वो सोचता है मैं गरीब हूँ, मैं गरीब हूँ, मेरे पास कुछ भी नहीं है, अरे तुमारे पास ये बंगला है, ये सब कुछ है, पर वो मान्यता इतनी गहरी चली कि, ये इतनी गहरी, कि इसको treatment की आवशक्ता पड़ती है, इनको admit करना पड़ता है ये patients को, delusion of poverty, delusion of grandeur, delusion of guilt, मेरे से पाप हुआ है, मेरे से पाप हुआ है, उसको समझाओ, अरे भाई, तुमसे बड़े-बड़े पापी सब बैटे हैं या, वो कहता है, मेरे से पापी कोई नहीं, मैंने बाबा की श्रीमत का उल्लंकन किया है, मैं ही पापी हूँ, और वो इतना गहरा है, उसको कितना भी समझाओ, कितना भी समझाओ, वो अपने grant, इसको कहते है, delusion of guilt, उस guilt से वो मुक्ती नहीं हो पाता, है, माना उसकी गलती है, पर बहुत ज़्यदा, मैं अपवित्र हूँ, मेरे से अपवित्रता का कारिय हुआ है, अब कितना भी समझाओ, अब भूल जाओ, बाबा के सारे महावक्य बताओ, आगे का जीवन चालू करो, नहीं, पकड़ के रखा है, यह डिलूजन, डिलूजन ऑफ गिल्ट, डिलूजन ऑफ जेलसी, डिलूजन ऑफ डाउट, यह दो लोग जो बात कर रहे हैं, नहीं मेरे ही बारे में बात कर रहे हैं, वो कोई मेरे खिलाफ शडियंत्र कर रहे हैं, सब पर डाउट करते हैं, सब ही पर doubt, delusion of doubt और उसको कितना भी समझाओ, तुमारे खिलाफ कुछ भी नहीं हो रहा है ना, इतना गहरा चला गया, इतना गहरा चला गया है Delusion of grandeur, मैं बहुत महान हूँ यह सब मुर्ख है मैं सबसे होशियार हूँ Delusion of grandeur यह जो delusion से इनको treatment की आउशकता होती है यह मानते नहीं है वैसे यह depression तो बहुत छोटी बात है यह तो बहुत बड़ा है, यह psychosis में आता है psychiatry में दो प्रकार की बिमारी आए एक है neurosis, एक है psychosis neurosis अरथाथ चड़ो जॉब में reject कर दिया interview में reject कर दिया, उदास लगा यह छोटा मोटा, वो neurosis है, वो counselling से यह सब चीजों से ठीक हो जाता है दूसरा है psychosis schizophrenia, manic disorder bipolar disorder, पागल बन जिसको कहते है वापस, proper जो पागल जिसको कहा जाते है वो psychosis, उसके लिए बिना treatment के वो ठीक नहीं होते है उनको treatment लगती है तो यह जो है, यह इसमें आता है major में आता है हम चर्चा dilusion की नहीं करेंगे illusion की करेंगे क्योंकि dilusion, यह medical चर्चा है यह जो illusion है, इसे यह क्या है ब्रह्म जैसे एक व्यक्ति है जिसकी उमर 70 साल की हो गई है सारे गाव वाले कहते हैं आपका हम bird day celebrate करेंगे चोटा गाव है तो bird day celebrate करते हैं और उस गाव में अभी पहली बार rail चालू हुई है आज तक कभी rail थी नहीं और कोई भी आज तक पूरे गाव से गाड़ी में बैटा नहीं है तो हो कहते हैं क्यूंकि आप सबसे बुज़ूग है बड़े है और आपको bird day gift के रूप में आपके लिए train सफर हम सब गावालों की तरफ से ऐसा पंचायत निरने लेती है तो व्यक्ति उस train में बैटता है पर साथ में एक दूसरा साथी भी बैटता है क्यूंकि फर्स टाइम है इसलिए तो दोनों train में बैटते हैं और जाना चालू करते हैं train चालू हो जाती है उनकों बहुत खुशी होती है नया नया first time first experience train का जा रहे है जा रहे है जा रहे है वो पानी की बोटल वाले Pepsi, Limka, cold drink वाले आ रहे है तो उन में से एक बूड़ा वेक्ति वो जो है वो दूसरा वो लेता है एक जन लेता है वो कहते हैं आदा आदा पीएंगे तो पीने लगता है आदा भी पूरा हो जाता है दूसरे को लगता है मेरा क्या वो चीनता है, मुझे दो और जिस समय चीनता है उस समय गाड़ी टनेल से गुजरती है उसको हिंदी में क्या कहते है सुरंग, एक काली, अंधियारी घटा, टोप, अंधकार जिसमें कुछ भी नहीं दिखता वहाँ से ट्रेन, उसी समय गुजरती है जिसने वो पिया था, वो ड्रिंक वो कहता है, रुको मैं अंधा हो गया हो, मुझे कुछ नहीं दिख रहा है यह पीना मत, इस पीने के वज़े से I have struck blind क्या किया उसने यह coincidence हो गया है कि उसने वो पिया और वो टनल से, उस सुरंग से ट्रेन गुजरी उसने दो चीज़ों को जोड़ दिया पीना और न दिखना इसे कहते हैं illusion, हम भी दिन भर यही काम करते हैं एक चीज़ को दूसरे से जोड़ते हैं जिससे जोड़ा उसका उससे कोई संबंध नहीं है पर वो जोड़ इतना गहरा है कि वो ब्रह्म हमें सत्य भास्ता है कोई व्यक्ति है वो मेरा मित्र है सबसे अच्छा मित्र है परंतु वो शड़ियंत कर रहा है हमारे खिलाब मन ही मन कैसे इसको वसाओ परंतु हमें जो प्रेम की खोच थी वो प्रेम उससे मिला वो प्रेम और वो दोस्ती हमने जोड़ी है एक इल्यूजन क्रियेट किया है तो ऐसी बहुत सारी चीजे है आज दिन बर खुदी देखना आप मन किस किस प्रकार के इल्यूजन क्रियेट करता है यह सब खेल इदर हो रहा है जागरन अर्थात इन्हे इल्यूजन से मुक्त होना इन्हे ब्रहम से मुक्त होना जागरन अर्थात डिस इल्यूजन मेंट यह जो बट्टी है न यह disillusionment की बट्टी है, एक तो detox बट्टी, एक de-addiction बट्टी, और आज बता रहे है, disillusionment, disillusionment अर्थाद ब्रहम से मुक्ती, ब्रहम को ब्रहमित करते ना, स्वामी बेखना अमेरिका गये, तो लोग कहने लगे, अच्छा, तो तुम हमको hypnotize करने आये हो, यह हमको hypnotize करने आये हो, हम hypnotize होने वाले नहीं, विए scientific people, वो कहते हैं, you are already hypnotized, I have come to de-hypnotize you, तुम पहले ही hypnotized हो, कि मैं शरीर हूँ, मैं शरीर हूँ, मैं शरीर हूँ, नचबाती भूत संगम, यह शरीर तुम नहीं हो, तद ब्रह्मन इश्कलम हम, वो जो आतमा है, वो चेतन तुम हो, तो यह de-hypnosis की बटी है, de-mystification की बटी है, वो सारी मान्यता है, वो सारे ब्रह्म, जो हमने अपने अंदर पाल रखे हैं, और जिसके साथ हम जीते हैं, जिसके सारे जीते हैं, जिसमें जीते हैं, तो अध्यात्मार्थात जाकरन, अध्यात्मार्थात disillusionment, अध्यात्मार्थात सभी ब्रह्मों से मुक्ती, तो सबसे पहले तो यह पता चाहिए, और भ्रहम से मुक्तक ऐसे हो नहीं ब्रहम यह ब्रहम हो गया है वो रसी साप है वो और साप देखने के बाद हम दो चीज़े करते यहां तो जो बाहदूर होगा यह पकड़ने वाला होगा सुशील भाई होगे तो जाकर उसको पकड़ लेंगे हाथ से दूसरा कोई हो गया तो साप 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 और भाग जाएगा तो दो प्रकार के रिस्पॉंस है फाइट और फ्लाइट एक तो फाइट करेगा या तो फ्लाइट भाग जाएगा सत्य कौन सा है पर है वो साप तो है यह नहीं रसी है दोनों ही गलत है करना क्या है प्रकाश को लाना है लाइट को लाना है क्योंकि यह हो किसलिए रहा है यह ब्रहम उत्पन्न हुआ है अंधेरा है इसलिए उत्पन्न हो रहा है इसलिए प्रकाश को यह लाना है प्रकाश आते ही वो फिर है ही नहीं यह तो प्रकाश है और प्रकाश अगर नहीं है तो साप है प्रकाश अगर ला लिया तो फिर यहां कुछ भी नहीं है फिर यह लड़ाई यह वियर्थ हो गई अब किस से लड़ रहे यह विकार भी क्या है रसी है जब हम विस्मृति की अवस्था में हैं तब हमें वो साप दिखाई देते, खतरनाक दिखाई देते, उससे हम लड़ते, संगर्ष करते, सारा जीवन काम विकार से लड़ते लड़ते गुदर जाता है, सुनते हुए काम माशत्र हुए, काम माशत्र हुए, लड़ाई में ही चला जाता है, प्रकाश को लाओ, जगरन के आठ सूत्र है, कोई व्यक्ति सोया है, वही सारे सूत्र यहां भी अपलाई करेंगे, जो उसको उठाने के लिए चीजे लगती है, वो हमें भी अपने आपको उठाना है, यहां प्रक्रिया है कि सोय भी हम है और उठाने वाले भी हम ही है, सपन भी हम ही देख रहे है और सोपन बड़ा मीठा है सोपन में सब कुछ अपना अपना लग रहा है अच्छे अच्छे लोग है मिल रहे स्तूती हो रही है लोग हमारी सेवा कर रहे है हमारी महानता की गायन कर रहे किरती हो रही है, नाम हो रहा है सोपन इतना सुन्दर है सबसे पहला तो जो सोया हुआ व्यक्ति है उसको अगर कोई जगा है तो उससे प्यार करता है क्या सुबह दो बजे उटके कोई कहे कि उटो अमरित वेला उसमें तो इतना खलल पैदा किया हमारे सपन में जो जगाने वाले होते हैं उनको पसंद नहीं करते हैं लोग इसके लिए जीजस को सूली पर चड़ा दिया जगाने आया था बुद्ध को पत्थरों से मारा महावीर के आनों में केल ठोक दी मनसूर को मार दिया एकेकंग काटा उसका सुकरात को जहर पिला दिया जो जगाने आएगा उसको कभी प्यार नहीं किया जाता है उसे दुश्मन की नजर से देखते हैं क्योंकि हमारा जो सुगदाई जीवन है आनंदमई जीवन है हमारा जो comfort zone है उसमें से कोई खीच के बाहर निकाले आराम से सब कुछ चालू था जगाना हमें अपने आपको है तो सबसे पहली विदी कोई व्यक्ति सोया है किड़गिया खोल दो लाइट सौन कर दो आख खुलती है उसकी प्रकाश लाइट इतना लाइट लाओ इतना लाइट लालो कि सोना ही मुश्किल हो जाए उसको खटिया उठाके धूप में रख दो अच्छे से सोरा तो उड़ जाएगा वो जब प्रकाश एक विदी है जगाने की वहाँ पर स्थूल प्रकाश यहाँ पर हमारी विस्मृति की नित्रा है अग्ञान की नित्रा है यहाँ पर प्रकाश कुला और प्रकाश कुलाना अर्थाद ग्यान कुलाना ग्यान के प्रकाश इसलिए यह निरंतर हमारे मन में रहे कि हमने कुछ भी नहीं जाना है जानना अभी बाकी है जिसको यह गर्व हो जाता है मैंने सब जान लिया उसका उसका जीवन वहीं स्थिर हो जाता है क्योंकि जानना अभी बहुत बाकी है क्या हमने जाना आज की मुरली मिठे बच्चे जिन बच्चों ने इन दो लाइनों का अर्थ समझा वो हाथ कड़ा करो ऐसा उसको बोलना पड़ता है अर्थात उसे अंदर कुछ पता है कि किसी ने कुछ भी समझा नहीं है मुरली में दो जगा पर है आज अगर कुछ तकलीफ है तो बाप से पूछो कोई भी बात है तो बाप से पूछो अर्थात वो जब खुद आउफर कर रहा है मुझ से पूछो अर्थात वो यह जानता है कि तुमने समझा नहीं है और तुम जो नहीं पूछ रहे हैं वो तुम्हारा ही अपना हंकार है जिसके वज़े से हम नहीं पूछते हम क्यों पूछें यह जो नए लोग आएंगे नो वो पूछेंगे यह हमारा काम ने हमने सब जान लिया है आदी मद्यांत फर्स्ट इस रियलाइजेशन पर आना कि हमने कुछ भी नहीं जाना है क्या जाना जो जाना वो केवल सुचना है आत्मा यहां परमात्मा वहां यह संगम यूग नाम को जाना है नेमिंग किया है बस लेबल रखे यह सुक्षम वतन वो परमधाम जाना क्या है? जाना कुछ भी नहीं है जैसे कोई कहे हमने शरीर को जान लिया क्या जाना तुमने शरीर के बार में? अनाटोमी जान लिया बस यह लिवर है, यह स्प्लीन है, यह लंग्स है, यह हार्ट है तुमने क्या जाना है शरीर के बार में? कुछ भी नहीं जाना है शरीर जो स्थूल है, जो इतना दिखता है उसको यह जान नहीं पाए घा होता है कोई इतना पट्टीर्टी करता है, सब कुछ करता है इतना ध्यान रखता है, फिर भी घाव बड़ा हो जा कोई कुछ भी नहीं करता है, उसका हील होता है कितना miraculous है ये शरीर अजीव है, अद्भूत है शरीर चौका देने वाला है शरीर में पता नहीं क्या क्या होते रहते है कुछ कुछ होते ही रहते है अजीव हो गरीब है ये शरीर तो शरीर जो इतना दिखता है वह हमने नहीं जाना तो आत्मा तो दिखती नहीं, उसको हम किस, कैसा claim है हमारा कि हमने आत्मा को जान लिए और परमात्मा को जान लिए और confidence ये भी एक ब्रह्मी है कि हमने जाना है सबसे पहले तो अपने इसी ब्रह्म को तोड़ दिना है हमने कोर्स कराए है हमने ये कराए वो सब क्या किया हमने जो हमको सिखाया सिखाया है सिखा सिखाया ग्यान जो है अमने बस दूसरों को सिखा दिया हमने रटा भारत मेरा देश है सभी भारत यह मेरा यह है वो जो छोटे बच्चे को कहो न 15 अगस्ट पर भाषन ready रहता है उनका इतना बोलके मैं अपना भाषन पूरा करती हूँ जय हीन जय भारत हर 15 अगस्ट में सेम भाषन उसमें कोई चेंज नहीं है किसी भी स्टेज पर खड़ा कर दो ग्यान अर्थात निरंतर पिपासा अभीपसा जानने के उत्कंठा क्या है क्या है नए नए आयामों को समझना है एक ही मुर्ली अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अई-ए-ए-ए-ए- exercise नहीं करता है अध्यात्मिक व्यक्ति सोचता है तो चहरे पर तेज है कि नहीं वो देखता है कोई beauty parlor वाला, कोई फिल उदर वाला होगा तो देखेंगा, यह beautiful कितना है एक ही व्यक्ति को कितने अलग अलग लोग देख रहे हैं चोटा बच्चा सोचता है उसे मा दिखाई देती है एक विकारी पूरुष देखता है तो उसे कामुक वस्तु दिखाई देती है एक पिता देखता है उसे बेटी नजर आती है उसी में एक ही वेक्ति में एक कुटा देखता है उसे अपना मालिक नजर आता है तो उसी तरह ज्ञान की भी पॉइंट्स को अलग-लग-लग-लग-लग रिती से देखना है कि इसको अगर उस नजर से देखू तो ये क्या है? इसका क्या इरत है तो सबसे पहले क्या है? लाइट लाइट जो आएगा न तब जागेंगे तो light को लाने है और light को लाने के लिए क्या चाहिए ये भाव स्विकार करो कि हमने नहीं जाना है अभी बहुत कुछ जानना बाकी है सितारों से आगे जहां और भी है बहुत कुछ है अभी Shakespeare का एक नाटक है उसमें एक पात्र अपने साथी से कहता है there are many things in heaven and hell Horashio that are dreamt of in your philosophy अभी बहुत सी चीजे बाकी है जो तुमें पता नहीं in heaven and hell अभी बहुत सारी चीजे Macbeth कहता है अपने साथी से कि अभी बहुत कुछ बाते है जो हमने पता ही नहीं जो हमने जानी ही नहीं जो कुछ हमने जाना है वो कितना जाना है कितना जाना है we have just scratched the surface खाली एक ऐसे खरोज की है इतना ही जाना है जादा नहीं जाना तो जागरन के लिए सबसे पहले चाहिए light दूसरा light खिड़किया खोल दी फिर भी नहीं जागता तो क्या करते हैं लोग पानी डालते हो उसके उपर पानी चाहिए जागरन के लिए water कौन सा पानी प्रभू प्रेम का जल प्रभू प्रेम का जल डाल दो अपने आप जागरन हो जाएगा किसके अंदर ऐसा प्रभू प्रेम ऐसा परमात्म प्रेम भर दो कि वो संसार की वासना है, वो जो लड़ रहा है विकारों से, एडिक्शन से, अपने आप ही खतम हो जाएगा, यही तो था जिसके वज़े से लोग ग्यान में आए, हमारे पास ओपड़ी में पेशेंट्स आते हैं, तो हम कभी पूछते हैं, एक्सरे देखते हैं, अरे यह तो बाकी लोग छोड़ते हैं, फिर गिरते हैं, फिर छोड़ते हैं, फिर छोड़ते हैं, फिर छोड़ते हैं, फिर छोड़ते हैं, फिर पकड़ते हैं, उसके बाद कभी पिया, कभी हाथ भी नहीं लगाया, यह कैसे हो गया, यह प्रभु प्रेम, प्रभु प्रेम में वो पा नहीं गए जो छोड़ दिया वो छोड़ दिया हमेशा की लिए तो प्रभु प्रेम में वो ताकत है कि हमारे जितने addictions है जितने केवल वो बीडी तंबाकू cigarette और वो नहीं बाकी भी सोड़े मन में addictions हमने निर्मान किये रोने का addiction दुखी होने का addiction sensitive nature का addiction किसी ने कुछ कह दिया तो तीन दिन तक मूँ लटका के उससे बात ही नहीं करना है वो इदर से हम इदर से कटी परमात्म प्रेम को भरने की विदी है अम्रित वेला प्रभु प्रेम से स्वयम को इतना भरतो इतना भरतो और वो काम के वल अम्रित वेला होता है इतनी प्रभु प्रेम की किरने स्वयम में आने दो कि फिर किसी देधारिक आज का वर्दान है मुर्लिका एक बाप एक बाप का कर्तव एक बाप की महिमा एक बाप दूसरा ना कोई बस यही बुद्धी में रहे और कुछ नहीं ये है सच्चे वफादार कौन सा जल प्रभु प्रेम का जल जहां आ जाएगा वहाँ पर सोना मुश्किल है फिर वहाँ बेहोशी मुश्किल है वहाँ मर्ज हो जाना मुश्किल है वह विस्मृती मुश्किल है निरंतर वो प्रेम खीजता रहे यह दूसरा तीसरा पानी डाल दिया फिर भी नहीं उठ रहा है आवाज करो उसके कुम्बकरन सोया हुआ है क्या किया फिर? रावन ने ढोल बजा है उसके कान में आवाज साउंड यह विद्धी है जागरन की साउंड कुन सा लाना है? डिवाइन कॉल जिसको यह आवाज आ गई प्रभू की वो रुकता नहीं है फिर परमात्मा की आवाज आ जाना फिर वो रुकता ही नहीं है सेंट फ्रांसिस अफ एसिसी सबसे पहला क्रिश्यानिटी में सन्यास जैसी कोई बात थी नहीं वेराग जैसी जिसने वेराग और ब्रहमचरे को स्थापित किया वो सेंट फ्रांसिस पहले नवयूवक था किसी से प्रेम करता था, शादी करने वाला था, देश पर आक्रमन हुआ, मिल्तरी आती है, बाकी सैनिक आगे चले जाते है, वो अपने घोडे को पानी पिलाने इस तालाव के पास आता है, फिर से आवाज आती है, Francis, go and rebuild my house again, मेरा जो घर है, जो जरजर हो चुका है, जाकर उसका पुनरुद्धार करो, कौनसा घर, किसका घर, क्या घर, कुछ पता नहीं, पर वो आवाज इतनी strong है, इतना force है उस आवाज में, कि वो वहाँ से पीछे turn हो गया, आ गया, और जैसे घर पोचा, राजा को पता चला, माबाप को पता चला, ये कायर है हमारा बेटा, भग कर आ गया, देश के लिए भेजाता, पकड़ा जाता है, जेल में डाल दिया जाता ह विद्रोई जैसा है, विद्रोई किया इसने देश के साथ, उस जेल में रहता है, और वहाँ ही अध्यात्मिक करांती होती है, जब छूटता है, वो दूडने लगता है, वो कौन सी मुझे आवाज आई थी, एक आवाज थी जो मुझे कह रही थी, कि मेरा घर फिर से बनाओ कौन सा घर, कैसा घर, धूडता है, इदर उदर भटकता है, देखता है, जर जर चर्च है, और फिर उसको एकदम स्ट्रॉंग फिलिंग आती है, यही वो जगा है, पत्थर इकटा करता है, अकेला मेहनत करता है, और वो चर्च को वपस बनाता है, वहाँ से एक नए एकी Christianity में established होती है, फ्रांसिसियन, जिसमें दो नियम होते है, एक सेलिवसी और पावर्टी, पैसे रखना ही नहीं है, और ब्रह्मचरिय, और फिर उसके शिश और बहुत बड़ी आगे कहानी है, तो क्या हुआ इसको, एक आवाज आई, डिवाइन कॉल, और जब ये कॉल आजाती है, तो व्यक्ति सो नहीं सकता है, पर इस कॉल के लिए भी हमें अपने आपको तयार रखना है, कम आजाओ, मेरा हाथ पकड़ो और आजाओ, वो आवाज ऐसी है, इतनी पावर्फुल है, वो आवाज किसको आई थी, ब्रह्मा बाबा को, क्या गीत है वो, राही चल पड़ा, अल्फ को मिला, अल्ला, बेग को मिली, जूटी बादिशावी, ये था, ये क्या था, इस इस डिवाइन कॉल, सारा बिजनेस छोड़ दिया, सब कुछ छोड़ दिया, नहीं तो कोई छोड़ता है, छोड़ेगा, इंपॉसिबल, पर ये कॉल इतना पावर्फुल इसको कहते है, डिवाइन कॉल, हमें याद है, हम जब एकदम जैसे वेराक की अवस्था में थे, और जैसे संसार छोड़ रहे, ऐसे संकल्प में थे, और एक आश्रम में थे, वहाँ एक युवक आया, तो उसकी चर्चा चालू थी, वहाँ की जो मठाद्यक्ष थे, उन से, मैं क्या करूँ, मुझे ऐसा रखता है, संसार छोड़ दू, तो जो गुरू जी थे, उसको कहते थे, नहीं, जब तक तुम को डिवाइन कॉल नहीं आएगा न, तुम छोड़ो मत, वेट करो, वह कह रहा था, मैं कम आएगा ये डिवाइन कॉल मुझे, मुझे अब भी पूड़ना है, उन्होंने उसको भेज दिया, और फिर हमारी बारी आई, मिलने की, तो हम छोड़े थे, 21, 22 वर्ष की, तो डिवाइन कॉल, डिवाइन कॉल अर्थात, ऐसा कॉल की, ये तुम क्या कर रहे हो, किस नर्क में पड़े हो, आओ इदर, निकल के वहा से, वैसे नह आसकता है कोई, किस कीचर में पड़े हो, आजाओ, मैं बुला रहा हूं तुमको, सब कुछ छोड़ छाड़के मेरे पास आजाओ, और ये कॉल इतना पाउरफूल होगा, इतनी स्ट्रॉंग टचिंग होगी है, फिर कोई इसे रोक नहीं पाएगा, कोई भी नहीं, व्यक्त हो गया उनके लिए, तो जागरन के लिए क्या चाहिए, साउंड, डिवाइन कॉल, छोथा, फिर भी नहीं जागरे, कॉल आ गई, सोच रही है, मेरे लिए नहीं है, ये इसके लिए, ये दूसरे करने चाहिए, तुम लोग करो, आगे जाओ तुम लोग, मैं सब को आगे अब ब्रह्मा कुमरित में जाओ, बहुत अच्छा, मुल्यों में आता है न, दूसरों को कहते हैं बहुत अच्छा, और तुम, तुम कब आओगे, दूसरे, जाओ वहाँ वहाँ पर, बहुत अच्छा है, अगला, जब व्यक्ति सोतान एकुम्बकरन सोया हुआ है, तो रावन ने क्या किया, उसको हिलाना डूलाना चालू किया, उसको हिलाओ डूलाओ, इदर से हिलाओ, उदर से हिलाओ, तो व्यक्ति जागता है, तो चवता हिलाना डूलाना अर्थाद चिंतन, ज्ञान चिंतन निरंतर होता रहे तो अपने आप जागरन होगा वो कब होगा पता नहीं पर चिंतन छोड़ना नहीं है रोज आदा घंटा पॉन घंटा जो भी मुरली की पॉइंट कुछ भी ले लो कोई किताब ले लो एक लाइन पढ़ो और चिंतन करो एक आंत में जो लोग फिल्म की स्क्रिप्ट लिखते हैं वो क्या करते हैं एक फिल्म डाइरेक्टर की हम जीवन कहानी पढ़ रहे थे कभी तो उसमें उन्होंने लिखा था जब भी मुझे कोई नई फिल्म बनानी होती है और नई स्क्रिप्ट चाहिए तो मैं भारत से बाहर निकल जाता हूँ किसी दूसरे देश में जहां पर टाइम जोन ही डिफरेंट है यहां दिन है तो वहार रात है तो यहां के कोई कॉई कॉल उदर नहीं आते यहां इसके सब लोगों से अलग हो जाता हूँ क्योंकि मुझे अपना माइंड एकदम फ्रेश चाहिए और कोई डिस्टर्बंस ने चाहिए इसलिए मैं एकदम एकांत में चला जाता हूँ इवन एर रह्मान का एक इंटर्व्यू है जिसमें वो कहता है इसको पूछा कि यह तुम नए नए म्यूजिक लाते कहां से हो उसने का जब भी मुझे नए ट्यून नए म्यूजिक करना होता है तो मैं क्या करता हूँ एकांत में चला जाता हूँ बिल्कुल किसी से कॉंटेक्ट नहीं रखता हूँ सब से कॉंटेक्ट तोड़ देता हूँ और उस एकांत की अवस्था में माइंड ऐसा एक्टिव हो जाता है इतना क्रियेटिव हो जाता है कि उसे कांत और उस मौन से ही वो ट्यून निकलती है नेचर से क्याच करते हैं प्रकृती के समीब चले जाते हैं का अकेले जंगल में घूमते हैं यह सारे लोग और फिर वहाँ और फिर संसार उनकी जब त्यून सुनता बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत- यह जो तारीफ हो रही है बहुत बहुत बाहर की है यह तो यह परिधी पर उनके लिए कोई माईने नहीं रखती है बहुत छोटा है बादि उन्होंने जो धूंडा है वह अपने अंतस्त में धूंडा है अक्यвидी हो जाने का लाम है धंड मैं अक्यालहदब हो जाने का नाम है अध्यात्म कोई भी नहीं मैं मेरे अतिरिक्त कुछ भी नहीं वहाँ पर नई रचनाय होती है नई कलाकृती, नई पैंटिंग्स नया संगीत, नया म्यूजिक नई कहानी नई कविताय यह सब कहां से निकलता है? आर्ट की जो फिल्ड है वो कहां जनम लेती है? एकांत में अच्छा इसलिए कुछ-कुछ नया निकालते रहते है और जितना गहरा एकांत होगा उतनी ज़्यादा नविनता होगी नहीं तो केवल चोरी होगी इसका चुराया, उसका चुराया यहां से लिया, वहां से लिया अपना कुछ भी नहीं है एक विक्ती था, वो भाषन देता था बहुत अच्छा, पर वो भाषन देना बन कर दिया लोग उसको बुलाने लगे आओ, आओ, दो, दो, उसने का अभी मुझे इंट्रेस्ट नहीं है फिर भी जबरदस्ती इतना किया, इतना किया उसके भगत, तो वो आया और मंच पर गया भाषन चालू करने से पहले उसने ऐसा किया ऐसा, फिर इंवर्टेट को फिर भाषन चालू किया भाषन पूरा हुआ, एकदम दुआधार भाजा, तालियों की गड़गड़ा हट भाषन पूरा होने के बाद उसने ऐसा किया तो लोगों ने पूछा बाद में ये सब तो ठीक है, पर ये जो किया ये क्या था, उसने कहा ये सब चुरायोव माल था, इन्वर्टेट कॉमा मेरा कुछ था ही नहीं इसमें इन्वर्टेट कॉमा अब मैं ये हूँ, जो तुम्हारे सामने हूँ ये सब किताबों घदा तो क्या चाहिए? चर्निंग अर्था चिंतन, मनन सोचना अर्था तैरना चिंतन करना अर्था डूबना अव्यक्त महवाक्य है बाबा कि तुम क्या करते हो? तैरते हो क्या मिलेगी तुमको मचलिया तुमको चाहिए क्या हिरे मोती रतन तो क्या करना पड़ेगा मैं गहरे मैं आशिक गहरे मोती का मुझे गहरे जाना है तुम तट पर बैट भावर की बाते किया करो मैं तो गोता खोरो अंदर जाओंगा पाचवा चुबाते हैं रावन को क्या किया था फिर वो भाले से चुबा रहे है इससे चुबा रहे हो उठी नहीं रहा है क्या करे अब नीत्रा इतनी प्रगाड इतनी गहरी है कि चुबा रहा पियर्स कर रहे है उसको यह पियर्सिंग क्या है जीवन के जो भी नकारात्म वो हमें किस लिए आ रहे हैं जीवन में? जगाने के लिए अब तो जागो इसको दोस्त करते है फिर रहे थे भाग गया न, धोका देखिया दो दोस्त मेरा मेरा करते हैं चला गया न, मेरा ये, मेरा वो धोके बास दुनिया है किसको अपना कहते? ये जब धक्ये मिलेंगे न तब जागना होता है तब अपने आप जागरन होता है जीवन के जितने नकारत्म कनुबो है वो किसलिए आए हमारे जीवन में? सिखाने के लिए, जगाने के लिए पर हम उसको ठीक है, सिखते ही नहीं है उससे भूल जाते है, बिती सुबिती चिंतन करना है, हम बृत वेले चिंतन करना है जीवन में जो नकारत्म कनुबो है उन सब का चिंतन किया, फिर भी नीद बहुत गहरी है, अब क्या करें? अब भी जागरन नहीं हो रहा है नेक्स्ट धक्का गोप कही सोता है, उसको पहले हिलाते नहीं सो जा उसके बाद में धक्का लगा उसको जोर से एक थपड लगा दो, धक्का लगा दो तब कहीं वो जागता है यहाँ पर कौन सा धक्का? कौन सा धक्का? यह जो धक्का लगता है यही हमें जगाता है धकार था शोक. उसके लिए जब-जब जीवन में शोक लगा है उसको बूलना नहीं है. एक तो वो छो हिलना डूलना वो चिंतन था, वो माइंड था. वो चुबाना भी माइंड था. ये धका है जो बहुत major shocks लगे है जीवन में. Major. तो वो जो है न वो शौक ही हमें ब्रह्म से मुक्त करते हैं जैसे वो नारद ने भेज दिया न उसको रतनागर डाकु की जाओ पूछ के आओ तुम्हारे पत्नी से तुम्हारे पापों में वो सहभागी है उसको लगता है सब मेरे साथ क्यूंकि मैं तो सब कुछ इनके लिए सब मना करते थे तब क्या होता है उसको मैं सब कुछ इनके लिए चूरी कर रहा हूं डाका डालता हूं और यह लोग कहते हमको कोई लेना दे नहीं तुम्हारे पाप है यह क्या हो गया उसको फिर धक्कल अगया यह क्या मेरे अपने पराय शॉक उसका ब्रह्म शॉक अर्थ भरतारी मेरी पत्नी फल गुमते गुमते वापस आगया पर हमारा ऐसा है हमारे ब्रहम तब तूटते है जब एकदम से एक्जाम पेपर आजाता है ब्रहम पहले ही बना है नहीं कि तूटना पड़े ऐसा जीवन जीओ की जिसमें ब्रहम ही उत्पनान वो ज्यान का निरंतर पर वह अवस्ता होगी, नहीं तो ब्रहमुत्पन्ना होते रहते हैं किसी को कहा जाए 1000 पेज की किताब है कि सको कितना टाइम लगेगा पढ़ने के लिए कोई लेकर कोई सामान्य विक्ति है उसको 6 मास 1000 पेज की किताब है कोई डॉक्टर है तो एक मेना कोई वकील है डॉक्टर को चाहदे एक मेना वकील है उसको चाहद पंदरा दिन कोई गहरा चिंतक है बहुत ज्यादा पढ़ने का जो शौकी ने उसको एक हफता ही लग जाए और जब एक विध्यारती को पूछा जाता है कि कितना टाइम लगेगा बताओ एक हजार पेज की किताब पढ़ने के लिए वो कहता है डिपेंड्स ऑन वेन इस दी एक्जामिनेशन एक्जाम कब है इस पर यह निर्बर करता है क्योंकि वो पढ़ेगा कब जब पढ़ाई जब एक्जाम सामने विलकुल एकदम सामने आ जाए तो पढ़ाई चालू करता है तब तक नहीं तो वो अवस्ताना हो कि टाइम पर शौक लगे और फिर जागे इससे पहले कि तैयारी पहले ही हो उसके बाद भी नहीं जाग रहा है आदमी नेक्स टेप फायर आग लगती ह तो सो सकता है क्या कोई कोई कहे कि मुझे आज बहुत नींदारी है मैं आज सो रहा हूँ कोई कहो थोड़ा सा गया कुछ करो डिसकस करे नहीं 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 आज नहीं कोई आ जाओ थोड़ा पाटी है नहीं नहीं आज नहीं मुझे बहुत मैं ठक गया हूँ इतना ठक गया ह और अच्छानक आग लग गई अब अब कहता है कि नहीं अब तो जागरन यहां तक दूसरों को बचाने में लगता है अब आग बूझ भी गई तो जाओ के सो जाओ अब कहें कि नींद फायर अफ वेराग आग किसकी चाहिए वेराग की तो ही जागरन होता है नहीं तो नहीं यह सातों चीज़े कर लिए फिर भी आदमी कुम्बकरन उठी नहीं रहा है अब एक ही चीज़ बचिए कौन सी? नंदी उपर से ख़बर लेके आया था घटाला कर दिया सब कुछ ट्राय कर लिया पर आदमी उठता ही नहीं कुम्बकरन की नीन्द लास्ट में कुम्बकरन कैसे जागा? सुगंद से सब कुछ फेल हो गया प्यूरिटी की खुश्पू नंदी यहीं होगा कही न कहीं वो यहीं था वो नंदी जो शिव का संदेश उसमें घटाला कर दिया धूर्णना पड़ेगा कौन था? सारा कुछ फेल हो गया फिर भी चेतना जाग नहीं रही है अगर किसी को जगाना है तो क्या करना है उसको अम्रित वेला? प्यूरिटी की सकाश दो सुगंद है प्यूरिटी अगर बत्ती लगा दो उसकी कमरे में उठेगा रोज रोज किसी एक आत्मा को प्यूरिटी की सकाश और जब हम प्यूरिटी में जीते हैं परम पवित्रात्मा हूँ, कौन हूँ, बाल ब्रह्मचारी हूँ, कौन हूँ, अंटच्च्ट, जगदिश भाई की कहानी फिर से बता रहे, एक कन्या है, जो पानी भर रही है, पंगट पर, एक युवक आता है, कहता है, प्यास लगी है, पानी चाहिए, वो कहती है, पानी मै से पानि डालतीวย वह पानि लेता है पानि पीता है सरय जाता है कुछ समय के बाद दोनों की शादी हो जाती है बिना दोनों को बताए उनके माबढ़न की साधी करते थे प्राजीन काल में और पहली बार वह आमने समने आते हैं और जैसी एक दूसरे को देखते है वो कन्या कहती है अपना वादा भूलना नहीं अंग से अंग न लगे Purity अर्थात Untouched टच न करे कोई और बाबा के महावाक्य है संकल्प से यदि कोई टच करता है तो इसे क्या कहा जाएगा? संकल्प नजर से टच नजर शब्द है बाबा की मुर्ली में नजर से भी यदि कोई टच करता है तो इसे क्या कहा जाएगा? किसने कड़ी है मुर्ली? महा बाबा बगवान के महावाक्य है नजर से हाथ से नहीं नजर, नजर से नजर से भी चमडी को टच कर करता है क्योंकि ये टच से ही माया चलू हो जाती है सारी हम किसी को टच ना करे कोई हमें टच ना करे अव्यक्त वाप दादा आते हैं मंच पर बैठे कितना कम हिलते डुलते हैं कि電 जादा हाली दादियों को थोड़ा बहुत बस बागी मुवमेंट्स कितनी कम है इसको टच करूँ उसको टच करूँ ये क्या है वो क्या है उच्छ नहीं शान्ती से बटे रहते हैं टच से माया उत्पन्न होती है स्पर्श तो कहाते हम सुगंद किसकी सुगंद? प्यूरिटी की प्यूरिटी बढ़ाने के लिए क्या करना पड़ेगा? अब ये लास्ट पॉइंट है उसके बारे में पढ़ो वो केवल स्वमान से रिपीट करने से नहीं होता है मैं परमपवित्रा आत्मा वो रिपीट करते रहे रिपीट करते रहे उससे नहीं होगा चिंतन से पढ़ाई से लोगों ने क्या क्या किया उसके लिए क्योंकि ये कोई नया सब्जेक नहीं है ब्रमचरिया कोई नया सब्जेक नहीं है बहुत समय से चालू है लोगों ने बहुत प्रेत्न किये इसके लिए और ये भी नहीं कहा जा सकता है वो सब मुर्ग थे जितना उनकी समझ में था जितना उनको समझ में आए सब कुछ किया और बहुत सारी बाते बाबा ने भी कहिए तो ब्यूरिटी की सुगंत तो ऐसे ये आठ सूत्र है जागे हुए कुम्बकरन को सोगे और जगाने के लिए कुम्बकरनी नीन से जागने के लिए नीन कोंसी है हमारी कुम्बकरनी नीन ते मा कुम्बकरनी नीन सबसे पहला बताया प्रकाश को लाना है कौन सा प्रकाश? ज्यान का दूसरा बताया पानी डाल देना कौन सा पानी? प्रभू प्रेम का तीसरा बताया आवाज तो वो आवाज हमको आजाए प्रभू को वो टचिंग हो जाए वो फिलिंग आजाए कि भावा ये मेरे लिए कह रहा है और इतनी स्ट्रॉंग वो आवाज है कि अब दुनिया वाले कुछ भी कहे हम रुकेंगे नहीं I am unstoppable today मैं रुकने वाला नहीं वो आवाज इतनी powerful है इतनी powerful है पर वो आने के लिए खुद को त्यार करना पड़ेगा चाओ था हिलाना डूलाना किस से हिलाएंगे डूलाएंगे हमको ये शरीर को अगर हिलाते डूलाते नहीं शरीर में आलस आजाता है इसलिए शरीर का हर अंग हिल्टा दूल्टा रहे एक्सराइस जो अंग हिल्टा है वाँ एनरजी फ्लो होती है यहाथो की एक्सराइस करो इसमें एनरजी जाएगी हर जॉइंट जो है हमारा कहते है साथ चक्र है परंतु सुक्ष्म में देखा है तो हर जॉइंट एक चक्र है और हर चक्र का एक्टिवेशन होना चाहिए साथो चक्र जो होते हैं कुंडलीनी जागरन यह एक एक जॉइंट एक चक्र है जितना इसकी एक्सराइस करोगे यह एक्सराइस के अवल हेल्थ परपस के लिए नहीं है यह एक्सराइस का स्पिरिच्वल सिग्निफिकंस है अगला बताया चुबाना किसे जीवन के जो भी कटू अनुब हो आए है नकारत्मक अनुब हो आए है एकांज में बैठ कर उनका चिंतन करो वो हमें कुछ सिखाने के लिए आयते अवर बेस टीचर यूवर बेस टीचर इस यूवर लास्ट मिस्टेक ऐसा कहा जाता है अगला शौक जो शौक वले इवेंट्स हुए है ऐसा कोई नहीं कह सकता कि हमारे जीवन में सब कुछ निश्श शौक है बिना शौक के हमें हर एक को शौक मिले हर एक के जीवन में अर्थक्वेक आते ही रहते भूकम तो कहीं-कहीं आते ही रहते दिन रात कहीं-कहीं नहीं आते अब अकम पहे कोई-कोई चेतना है पर मैक्सिमम लोगों के जीवन में एक ही दिन में पता नहीं कितने भूकम पाते सुबे लिख से लेके शाम तक अब भूकम पी भूकम कोई कहता है मैं इतने बज़ाता हूँ फिर आता ही नहीं फिर मन में चलता है संकल्प उसके बड़ी देखो बोला आया नहीं अगला फायर आग लगानी वैराख नव दिन तक वैराख की चर्चा यहां चली थी वैराख साधना अगला लास्ट सुगंध इससे तो बिल्कुल शूर शॉट है उठेगा परन्तु प्यूरिटी कैसी हो हम दूसरों को उतनी प्यूरिटी सिखा सकते जितनी हम में है हमारी आवास तभी बुलंद हो सकती है जब अंदर प्यूरिटी है अगर अंदर ही गड़बड है तो हम दूसरों को सिखा भी नहीं सकते इसलिए प्यूरिटी की सुगंध से स्वेम महकना है और इस सारे वसुंदरा पर प्यूरिटी की सुगंध फैलानी है अच्छा ओम शांती तो जाग जाग जागरे मात रगू पुकारती जागो ओम शांती तरून वीर देश के मुर्त वीर देश के जाग जाग जागरे मात रगू पुकारती तरून वीर देश के मुर्त वीर देश के शक्त अपने शीश पर आज चड़ के बोलता शक्त के घमंड में देश मान तोलता बात की समाधी को शंबू के निवास को देख आख खोल तू अर्ग लाट टोलता अर्थी देखी रख तू वत्र देखी शक्त तू इरती है खड़ी हुई आरती उतारती माती भूपुकारती करून वीर देश के मुर्थ वीर देश के आज नेत्र तीसरा रुत्र देव का खुले अंडव के तान पर कांप व्योम भूटुले मान सर पे जो उठी बाहु शिक्र द्वस्त हो बाहु बाहु वीर की स्वाभी मान से खिले जाइग शंख भूकरे शूरयोन चूकरे मात्री भूमी आज फिर है तुझे निहारती मात्री भूम पुकारती करून वीर देश के मुर्थ वीर देश के आज हाथ रिक्त क्यों जन जन विक्षिप्त क्यों शत्र हाथ में लिए करके तिरची आज फूँ देश लाज के लिए जड़के साज के लिए समय आज आ गया तू खड़ा है मान क्यों करो सीह गर्जना शत्र से है निबटना जैनिनाद बोलरे है जे भारती मात्री भूम पुकारती तरून वीर देश के मुर्त वीर देश के जाग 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 रे मात्री भूम पुकारती मात्री भूम पुकारती जाग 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 ने मात्री भूपु कारती